नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा आप लोग खूब अच्छे होंगे। मैं आपका मित्र, मैं आपका साथी, मैं आपका सहपाठी हिमांशु सूर्यकांत त्रिपाठी आप सभी मित्रों का, आप सभी स्वजनों का, आप सभी सहपाठियों का हार्दिक स्वागत करता हूं अपनी विशेष कक्षा, और ये कक्षा आधारित है डेली करंट अफेयर पर, जो कि आपकी एसएससी जीडी और पुलिस के सहित एक दिवसीय परीक्षाओं से संबंधित है। आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, क्योंकि आगे की जानकारी आपके लिए बड़ी महत्वपूर्ण होने वाली है। हाँ, ये विशेष बात आपके लिए है कि अगर वीडियो से जुड़ी हुई पीडीएफ आपको चाहिए या जो भी मौखिक चीज़ें बोली जाती हैं वीडियो में, जानकारियाँ दी जाती हैं, अगर उनका पीडीएफ आपको पाना है या वो जानकारियाँ पानी है तो आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में telegram channel की लिंक दी हुई है और उस चैनल, उस लिंक के माध्यम से आप telegram channel से जुड़ करके सारी पीडीएफ्स और नोट्स आदि जानकारी आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आते हैं आज की जानकारी पर। पहला प्रश्न लिखा हुआ है, हाल ही में वीर बाल दिवस किस तिथि को मनाया गया है? इसका उत्तर हो जाएगा 26 दिसंबर। आप सब जानते हैं किसके विषय में, 26 दिसंबर के और वीर बाल दिवस के विषय में। नहीं जानते हैं तो मैं आपको बताऊंगा, बाकी आपको जरा सा भी हैरान होने की आवश्यकता नहीं है। ये है आपका 26 दिसंबर जिसमें मनाया जा रहा है वीर बाल दिवस। वीर बाल दिवस नाम आपका दिया गया कब, यानी इसके विषय में स्टार्ट की गई बातें कब से? ये हाल ही में 2022 में 9 जनवरी को प्रधानमंत्री मोदी जी लाल किले की प्राचीर से गुरु गोविंद सिंह जी का प्रकाश पर्व मनाया जा रहा था और उसी में घोषणा कर रहे हैं कि हम लोग क्या करेंगे अगली बार से, यानी आप कहेंगे आने वाले वर्ष से 26 दिसंबर को मनाएंगे वीर बाल दिवस के रूप में। अब और इतिहास आपको बताएं वीर बाल दिवस का, तो आप इनके विषय में सुनिए। यानी आप जानते होंगे सिख धर्म के विषय में, और सिख धर्म के अंतिम और दसवें गुरु थे, उनका नाम क्या था? गुरु गोविंद सिंह। ये आपको पता है। गुरु गोविंद सिंह के विषय में अगर आप जानते हैं तो इनके दो पुत्र जिनका नाम था फतेह सिंह और जोरावर सिंह। जोरावर सिंह 9 साल, फतेह सिंह सा-, फतेह, फतेह सिंह 7 साल। इन दोनों बच्चों को क्या किया गया था, मुस्लिम धर्म न कबूल करने की वजह से औरंगजेब ने क्या किया था 1704 में, इनको क्या किया था, जिंदा ही दीवार में चुनवा दिया था। आई बात ध्यान में? तो अब आप जान गए जोरावर सिंह और फतेह सिंह जो हैं, साहिबजादे जो हैं, इन्हीं के याद में या करें इन्हीं की स्मृति के लिए शहीदी दिवस में एक प्रकार का वीर बाल दिवस मनाया जा रहा है, जिन्होंने धर्म के लिए अपनी क्या की, अपनी आहुति दे दी। चलिए अगली बात करते हैं गुरु गोविंद सिंह की। तो गुरु गोविंद सिंह के विषय में आप जानते हैं, यहाँ गुरु गोविंद सिंह की 10वें क्रम के गुरु हो गए। गुरु गोविंद सिंह के गुरु का नाम, पिताजी का नाम था गुरु तेग बहादुर सिंह, जो नवें क्रम के गुरु, यानी आप कहेंगे सिख धर्म के नवें गुरु। और सिख धर्म में कुल मिलाकर दसवें दस गुरु हुए हैं और 10 के बाद ग्यारहवें की बात जब ये आई थी तो इन्होंने क्या कर दिया, गुरु ग्रंथ साहब को ही अंतिम गुरु, यानी आप कहेंगे अंतिम और आ, क्या कहते हैं, इनके बाद का और अंतिम गुरु घोषित कर दिया किसने, गुरु गोविंद सिंह ने। इतनी बात आपको ध्यान में आई। अब बात करते हैं गुरु गोविंद साहब के विषय में कुछ और बातें। जैसे गुरु गोविंद साहब जी जो थे, इन्होंने खालसा संप्रदाय यानी खालसा पंथ आप लोग जानते होंगे, सवा लाख से एक लड़ाऊं तब गुरु गोविंद सिंह नाम कमाऊं।
खालसा पंथ के विषय में आप जानते हैं तो खालसा पंथ के विषय में इन्होंने पाँच ककार की संज्ञा दी, यानी पाँच ककार को बताया कि अगर आप सिख हैं तो आपको ये पाँच चीज़ें करनी चाहिए। यानी आप एक का हो गया केश, दूसरा हो गया कंघा, तीसरा हो गया कड़ा, चौथा हो गया आपका कृपाण और पांचवा हो गया कचेरा। कचेरा यानी छोटी जांघिया से संबंधित है। तो ये इतनी चीज़ें आपको अगर आप वास्तविक सिख हैं तो आपको धर्म से जुड़े हैं तो आपको लेना ही चाहिए। ये बातें हो गई किसकी? वीर बाल दिवस से और गुरु गोविंद सिंह से और फतेह सिंह और जोरावर सिंह से और छब्बीस दिसंबर को मनाया जाएगा। तो अब मैं पूछूँ आपसे कि बताइए वीर बाल दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो आप कहिएगा सर ये छब्बीस दिसंबर को मनाया जाता है, जो हाल ही में मनाया गया। ठीक बात है। अगली बात अगर स्टार्ट करें, अगले प्रश्न पे आते हैं। <clears throat> तो उससे पहले आप जानते होंगे एक ट्रिक भी है, नयन अंग का अमर है राम, जोन से हारा राय किसान और तगड़ा बहादुर गोविंद समान। ये आपको, ये जो आपकी ट्रिक है, ये आपको टेलीग्राम पर आपको डिस्क्रिप्शन, टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जुड़िएगा टेलीग्राम से, उसके बाद में आपको वहाँ पर ये चीज़ें मिल जाएगी। इसका पीडीएफ भी आपको उसी में प्रोवाइड हो जाएगा। अगले बात करते हैं, हाल ही में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई के अगले अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो इसका उत्तर हो जाएगा प्रमोद अग्रवाल। अब आप देखिए यहाँ नाम लिखा है किसका, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का, यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को जानते हैं तो भारत में अगर कहा जाए, आप देखे होंगे कोई बड़ी सी कंपनी होती है तो कंपनी में होते हैं, एक व्यक्ति से कंपनी नहीं बन जाती है, कंपनी में तमाम लोगों के लगे रहते हैं शेयर, और इन्हीं शेयरों के विषय में, यानी इन्हीं शेयरों को लगाने के लिए आप कहेंगे एक संस्था है, इसका नाम है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। यानी ये क्या करती है, ये अट्ठारह सौ पचास, ये आपकी अठारह सौ पचहत्तर में स्थापित एक संस्था है और ये स्थित कहाँ पर है, मुंबई में। <clears throat> अच्छा ठीक है, आपने कहा ये क्या है, स्टॉक एक्सचेंज की बात करते हैं तो स्टॉक एक्सचेंज अगर बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की बात की जाए तो इसका स्टॉक एक्सचेंज है, इसका नाम है सेंसेक्स। और जबकि एक और स्टॉक एक्सचेंज आप नाम सुनते हैं जिसका नाम है निफ्टी। ये दोनों बातें आपकी जरूरी हैं, यानी निफ्टी के लिए और सेंसेक्स के विषय में। तो निफ्टी किसका हो गया, तो निफ्टी हो जाएगा एनएसई यानी नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, और बीएसई का क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा सेंसेक्स। अब बात करते हैं इसको रेगुलेट करने वाली संस्था है, इसका नाम है सेबी। क्या नाम है, सेबी इसको रेगुलेट करने वाली संस्था है। और अगर बात करें ये मूल रूप से किसके अधीन, ये सारी चीज़ें आपके अधीन आ जाएँगी वित्त मंत्रालय के अधीन। वैसे ये है प्राइवेटाइजेशन का मामला, लेकिन ये वित्त मंत्रालय के अधीन आपका सेबी काम करता है और सेबी रेगुलेट करता है किसे, निफ्टी, सेबी रेगुलेट करता है किसे, बीएसई को और एनएसई को। बहुत सारी बातें आप सब जानते हैं, लिखकर बहुत सारी बातें क्लियर हो सकती हैं, मौखिक नहीं समझाई जा सकती हैं, लेकिन आप जुड़े रहिएगा टेलीग्राम से, चूंकि यहाँ का जो भी मैं अब मौखिक बोल रहा हूँ ये सब मैं प्रोवाइड करवा दूंगा आपको telegram channel पर। चलिए अगले की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है, <clears throat> Bharat का पहला आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शहर ये किस राज्य में बनेगा? तो इसका उत्तर हो जाएगा उत्तर प्रदेश में, यानी अपना राज्य उत्तर प्रदेश जो है, जिसके विषय में कल मैंने क्वेश्चन पूछा था, उत्तर प्रदेश में विधानसभा के अध्यक्ष कौन है, तो आपने बता बड़ा बढ़िया उत्तर दिया, सतीश महाना नाम के व्यक्ति जो हैं यही वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश के विधानसभा के स्पीकर हैं। अब आज के लिए मैं क्वेश्चन अगर जोड़ूं उससे पहले मैं बताऊं अगर लखनऊ के विषय में, उत्तर प्रदेश, अच्छा उत्तर प्रदेश के लखनऊ में ये जाने रहिएगा एक क्वेश्चन और, उत्तर प्रदेश का जो लखनऊ है वहीं एआई शहर यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस शहर ये आपका स्थापित किया जा रहा है। ठीक बात है। अगले प्रश्न पे आए, उससे पहले उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश के <clears throat> उत्तर प्रदेश के विषय में तो उत्तर प्रदेश के पहले सीएम आप कहेंगे तो उत्तर प्रदेश के पहले सीएम उनका नाम था गोविंद वल्लभ पंत। उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री तो उनका नाम था सुचेता कृपलानी। वर्तमान समय में योगी आदित्यनाथ जी यहाँ के सीएम हैं, आनंदीबेन पटेल यहाँ की क्या है, राज्यपाल हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश का मुख्य अगर कहा जाए, आपसे पूछा जाए उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ स्थित है तो आप जानते हैं प्रयागराज इलाहाबाद में। और उत्तर प्रदेश, कल मैंने एक क्वेश्चन आपको कमेंट में बताया था, उत्तर प्रदेश यानी आप कहेंगे इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है, इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है, ये क्वेश्चन आपको लिखना है कमेंट बॉक्स में। भाई लिखिएगा आप लोग इसे वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में, ताकि ये पता चलेगा कि इस क्लास से आपने क्या सीखा। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न लिखा हुआ है four stars, four stars of destiny लिखा हुआ है, फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी ये किसकी पुस्तक है? तो एम एम नरवणे यानी मनोज मुकुंद नरवणे को जानते हैं आप लोग, पूर्व सेना अध्यक्ष हो चुके हैं, थल सेना के पूर्व अध्यक्ष रहे भारत के मनोज मुकुंद नरवणे। और इन्हीं के विषय में इन्हें इनकी ही आत्मकथा है फोर स्टार्स ऑफ डेस्टिनी, ये पुस्तक हो गई। अच्छा, कुछ पुस्तकों की आपने एसएससी जीडी या पुलिस का सिलेबस सुना होगा तो आपने देखा होगा तो उसमें लिखा हुआ है महत्वपूर्ण पुस्तकें, यानी करंट की भी और क्या है पुरानी भी महत्वपूर्ण पुस्तकें। इसके विषय में यहाँ हम बात करें कुछ पुस्तकों की अगर, तो अगर कुछ पुस्तकें मैं आपसे नाम ले रहा हूँ, ये मैं जो नाम लूँगा ये सब आपको प्रोवाइड हो जाएगा पीडीएफ, पीडीएफ सोर्स से telegram channel पर। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे आप लोग जाइएगा तो वहाँ आपको टेलीग्राम की लिंक मिल जाएगी। यहाँ बात करें अगर कुछ नाम, जैसे अगर मैं कहूँ पंचतंत्र, अगर मैं पंचतंत्र की बात करूं तो पंचतंत्र किसने लिखी है आप जानते हैं, विष्णु शर्मा ने। दूसरा, अगर मैं आपसे कहूं पंचतंत्र के बाद अगर कहूं हुमायूं नामा, तो हुमायूं नामा किसने लिखी तो आप जानते हैं गुलबदन बेगम ने। अगर मैं आपसे कहूं दूसरा, अगर मैं आपसे कहूं यामा किसकी रचना है, यामा बड़ी प्रसिद्ध रचना किसकी है, महादेवी वर्मा की। और बात करूं अगर अगला प्रश्न अगर कहूं आपसे अर्थशास्त्र, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है आपका जीडी की परीक्षाओं में भी, बाकी जितने वनडे एग्जाम है। अर्थशास्त्र किसकी पुस्तक है, तो तीन तीन नाम एक व्यक्ति का हो रहा है, एक व्यक्ति है उन्हीं का नाम है विष्णुगुप्त, उन्हीं का नाम चाणक्य, उन्हीं का नाम है कौटिल्य, तो उनकी रचना है आपका अर्थशास्त्र। अगले पे आते हैं अगर अगला मैं कहूँ एक क्वेश्चन और पूछा जाता है जिसका नाम है मुद्रा राक्षस, तो मुद्रा राक्षस किसकी पुस्तक है, तो ये है विशाख दत्त की पुस्तक जिसका नाम है मुद्रा राक्षस। अगली बात करते हैं, अगली है अवंती सुंदरी, यानी अगर पूछे आपसे अवंती सुंदरी ये किसकी रचना है, तो ये आपकी किसकी रचना है, एक रचनाकार अपने संस्कृत के हुए, इनका नाम है दंडी। क्या नाम है, आचार्य दंडी की रचना है अवंती सुंदरी। अब देखिए आपकी एसएससी जीडी और पुलिस की परीक्षा हाल ही में है, आप इकट्ठा एक बार में सारी चीज़ों को तैयार नहीं कर सकते हैं क्योंकि सिलेबस बड़ा है, समय कम है।
इस वजह से मैं क्या कर रहा हूँ, मैं स्टैटिक जीके में आपको स्टैटिक जीके के तमाम रिलेटेड टॉपिक्स आपको मैं कवर कराऊंगा। जैसे आप देखिएगा इकट्ठा जिस दिन ऐसी रचनाएं हो गई, 30 रचनाएं ऐसी हो गई, वो मैं इकट्ठा अभी दूसरा वीडियो बना दूंगा रचनाओं का, दिवस का, यानी अलग-अलग प्रकार की वीडियो जो कि आपके लिए बड़े लाभकारी होने वाले हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। लिखा हुआ है हाल ही में किसे हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो एक व्यक्ति हैं, इनका नाम है, इनका नाम है अतुल कुमार राय, यानी अतुल कुमार राय के नाम के व्यक्ति हैं जिन्हें साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार प्रदान किया गया। अब देखिए ये क्वेश्चन एसएससी जीडी में बहुत पूछा जाता है। पिछली बार का पेपर देखेंगे, हर दूसरे या तीसरे दिन आप कहेंगे जो जो परीक्षा हुई जीडी की उसमें ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं कि यहाँ से साहित्य अकादमी से हर भाषा से संबंधित बल्कि पूछ लिया गया है कि किस भाषा के लिए किसको मिला। तो आप इतना जानिए कि अतुल कुमार राय जो हो गए ये युवा साहित्य अकादमी पुरस्कार पा रहे हैं। अब देखिए यहाँ अगर मैं बात करूँ साहित्य अकादमी की, तो साहित्य अकादमी जो संस्थान है उन्नीस सौ चौवन में स्थापित हुआ, उन्नीस सौ पचपन से साहित्य अकादमी पुरस्कार प्रदान किया रहा, कर रहा है। और साहित्य अकादमी पुरस्कार जो दिया जाता है ये आप कहेंगे भारतीय भाषाओं के प्रोत्साहन के लिए, यानी भारतीय भाषाओं को प्रोत्साहित प्रोत्साहन देने के लिए प्रदान किया जाता है। और साहित्य अकादमी अगर आप जानते हैं तो 22 प्लस 2, यानी आप कहेंगे 22 संविधान की 8वीं अनुसूची में दर्ज जो 22 भाषाएं हैं उनको, और दो भाषाएं ऐसी हैं अंग्रेजी और राजस्थानी <clears throat> जिनको संविधान की अनुसूची में भले नहीं दर्ज है लेकिन भारतीय भाषाएं आप जानते हैं, तो इस वजह से उनको दिया जाता है। तो अब की बार आप कहेंगे युवा पुरस्कार किस भाषा के लिए, हिंदी भाषा के लिए किसे दिया गया, अतुल कुमार राय को दिया गया। और कुछ क्वेश्चन अगर आपसे कहें अंग्रेजी के लिए, तो एक व्यक्ति हैं अनिरुद्ध कानी शेट्टी को अंग्रेजी के लिए युवा पुरस्कार दिया गया अकादमी का। अगर हिंदी के लिए पूछें तो हिंदी के लिए अतुल राय को दिया गया, और संस्कृत के लिए वापी दुडू, यानी वापी दुडू नाम के व्यक्ति हैं उनको संस्कृत के लिए। उर्दू के लिए तौसीफ बरेलवी करके व्यक्ति हैं जिनको उर्दू के लिए, यानी मैंने चार चार नाम इसके बाद और जुड़वाए, यानी हिंदी, उर्दू, संस्कृत और अंग्रेजी, चारों का नाम आपको मिल जाएगा कहाँ पर, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाइएगा, telegram channel से जुड़िएगा और वहाँ पर आपको ये पीडीएफ प्रोवाइड हो जाएगी। अगले पे आते हैं, लिखा हुआ ये फिर दूसरा क्वेश्चन, हिंदी भाषा के लिए, अरे हिंदी भाषा के लिए बाल साहित्य पुरस्कार, यहाँ लिखा था युवा साहित्य पुरस्कार, अब ये है बाल साहित्य, तो ये किसे दिया गया, सूर्यनाथ सिंह को। याद करे रहिएगा, अगली वीडियो में साहित्य अकादमी पर ही बना दूंगा, तो वहां से चीज़ें आपको क्लियर हो जाएंगी। चलिए अगले पे आते हैं। हाल ही में breaking the mould, breaking the mould reimagining India's economic future, ये किसकी है, तो रघुराम गोविंद राजन, यानी रघुराम राजन जो हैं ये कुछ दिन पहले आरबीआई के गवर्नर हुआ करते थे। आई बात ध्यान में, आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है आरबीआई के किस क्रम के गवर्नर रघुराम गोविंद राजन, क्योंकि इनकी आए दिन कोई ना कोई पुस्तक आती रहती है, तो ये आपका रघुराम गोविंद राजन से है। अगला क्वेश्चन आपको लिखना है ये किस क्रम के आरबीआई के गवर्नर थे। और एक क्वेश्चन आपको लिखना है कि वर्तमान समय में आरबीआई के वर्तमान गवर्नर कौन है आरबीआई के, ये भी आपको लिखना है किसमें, कमेंट बॉक्स में। ठीक बात है, अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन आने से पहले मैं कुछ और किताबों की अगर आपसे चर्चा करूं तो आपको बताना है उसका उत्तर। जैसे मैं कहूं एक प्रश्न है, अगर मैं कहूं प्रेम वाटिका, तो प्रेम वाटिका किसकी रचना है? तो आप जानते हैं प्रेम वाटिका सर रसखान की रचना है। अगले पे आए और मैं क्वेश्चन ऐसे दे रहा हूं, रसखान की हो गई। अच्छा अगले पे आइए, प्रेम वाटिका। अगला मैं पूछूं आपसे शाहनामा किसकी है? तो आप कहेंगे सर फिरदौसी की रचना है। अगला मैं कहूं आपसे गीत गोविंद किसकी है? जयदेव की। अगला मैं कहूं आपसे गोदान गबन कर्मभूमि रंगभूमि किसकी है? तो ये आपकी है प्रेमचंद जी की। अगला मैं आपसे कहूं हर्षचरित और कादम्बरी किसकी रचना है? तो ये बाणभट्ट की रचनाएं हैं। ये पांच छह रचनाएं अभी आपने इस समय सुनी और इससे पहले भी मैंने पांच या छह रचनाएं सुनाई। तो आप देखिए इतनी ही देर में लगभग 10-11 रचनाएं आपके ध्यान में आ गई और ध्यान में आ भी जाएंगी और चीज़ें आपको याद हो जाएंगी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए यहाँ मैंने एक पीडीएफ जोड़ दी और ये जोड़ी करंट से। देखिए ये आपका जोड़ा मैंने स्टैटिक से जो दिवस से संबंधित। देखिए पहला है वैश्विक परिवार दिवस किस तारीख को? एक जनवरी को। विश्व ब्रेल दिवस कै तारीख को? चार जनवरी को। प्रवासी भारतीय दिवस कै तारीख को? नौ जनवरी को। विश्व हिंदी दिवस कै तारीख को? दस जनवरी को। राष्ट्रीय युवा दिवस कै तारीख को? बारह जनवरी को। और नीचे आए अगर, देखिए इसमें लिखा हुआ है, यहाँ लिखा है बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस, थल सेना दिवस पंद्रह जनवरी, राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस सोलह। ये बड़ा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है क्योंकि हाल ही में इसको घोषित किया गया है राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस, और ये आपका पराक्रम दिवस भी हाल ही में है। सुभाष चंद्र बोस जी का, नेताजी का जन्मदिन है तेईस जनवरी को, और उसके बाद में है आपका राष्ट्रीय बालिका दिवस आपका चौबीस जनवरी को। नीचे आते हैं यहाँ पर, ये तीनों आप लोग रट लीजिएगा, स्टार्टअप, पराक्रम और बालिका दिवस। यहाँ नीचे आते हैं मतदाता दिवस 25 जनवरी, पर्यटन दिवस 25 जनवरी, सीमा शुल्क दिवस 26 जनवरी। और नीचे अगर आए तो यहाँ लिखा हुआ है गणतंत्र दिवस कै तारीख को? 26 जनवरी को, शहीद दिवस 30 जनवरी को, कुष्ठ रोग निवारण दिवस 30 जनवरी को। ये सारे हो गए आपके जनवरी माह के दिवस। अभी एक बार मैंने जनवरी, अगली दिन में मैं देख देखूंगा आपसे फरवरी के लिए, मार्च के लिए, ऐसे करके दिसंबर तक के लिए। पहली बार में मैं दिवस, दूसरी बार में आपको थीम पर भी चर्चा करूंगा कि थीम भी आपको याद हो जाए। अगले पे आए, देखिए यहाँ नंबर लिखा हुआ है आठ नौ सत्तावन छियासी पैंसठ इकतीस। किसी प्रकार की आपको समस्या होगी आप ज़रूर इस पे मैसेज करिएगा, ज़रूर आप जानकारी को साझा करिएगा, यानी आपको कोई समस्या हो रही तब आप लिखिएगा, क्या और सुधार हो सकते हैं वो भी आप लिख सकते हैं। इस पे नीचे आते हैं, अगले प्रश्न में लिखा हुआ है हाल ही में पहले अंतर्राष्ट्रीय संघ फोरम, इसका आयोजन कहाँ किया गया? बिहार में। बिहार की राजधानी पटना है, आप जानते हैं, वहीं पर ये पहला संघ फोरम का आयोजन किया गया। चलिए थोड़ा बढ़ाते हैं क्योंकि पंद्रह मिनट से ज़्यादा समय हो गया है और इसके ज़्यादा इससे ज़्यादा देर का वीडियो अपलोड नहीं हो पाएगा। अगले पे आते हैं भाई, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है हाल ही में लिखा हुआ है हाल ही में कहाँ पर, ये क्वेश्चन लिखा है संस्कृति उत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? उत्तर प्रदेश में किया गया। अगले पे आए, अगला लिखा हुआ है ये सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट का पुरस्कार किसमें पहली बार दिव्यांग खेल पुरस्कार अभी हुए वितरित किए गए और उसी में पुरस्कार प्रदान किया जा रहा है। तो ये जो दिया गया है सर्वश्रेष्ठ महिला एथलीट का, ये महिला है शीतल देवी, यानी ये आपकी तीरंदाजी से संबंधित एक महिला है। तीरंदाजी यानी निशानेबाजी से संबंधित है। और निशानेबाजी तीरंदाजी का दो तरीका होता है। निशानेबाजी आप कहेंगे तो एक पिस्टल वाला होता है और ये तीरंदाजी बंदूक वाला और तीरंदाजी आपका धनुष तीर वाला। यहाँ आप देख रहे हैं अगले में। अगर इस दिव्यांग खेल पुरस्कार की बात की जाए तो ये दिव्यांग खेल पुरस्कार पहली बार, अगर पुरुषों की बात की जाए तो पुरुष में एक व्यक्ति है, इनका नाम है सुमित अंटिल। क्या नाम है? सुमित अंटिल, जो भाला फेंक से संबंधित हैं, इनको दिया गया किसमें? तो इनको दिया गया सर्वश्रेष्ठ पुरुष एथलीट का पुरस्कार दिव्यांग खेल में, और महिला में शीतल देवी को, जो तीरंदाजी से संबंधित है। अगली बात करें अगर दिव्यांग दिवस की, आप सब जानते हैं अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग दिवस मनाया जाता है तीन दिसंबर को। क्या तारीख को? तीन दिसंबर को मनाया जाता है। अगले प्रश्न पे आते हैं। <clears throat> चलिए अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न लिखा है रॉबर्ट एम सोलो नाम के व्यक्ति हैं, इनका निधन हो गया, ये क्या थे? अर्थशास्त्री थे। अगले क्वेश्चन पे यहाँ भारत और कौन सा देश आईबीपी रूट पर के विस्तार के लिए सम्मिलित, क्या कहते हैं, सहमत हुआ है? तो ये हो जाएगा आपका बांग्लादेश। अगला प्रश्न लिखा हुआ है किसने मेरा भारत अभियान शुरू किया? तो एक व्यक्ति है, इनका नाम है अनुराग ठाकुर। ये मैं जल्दबाजी में इस वजह से चल रहा हूँ अब क्योंकि इससे ज़्यादा देर का वीडियो अपलोड नहीं हो पाएगा, तो बड़ी समस्या होगी आपके लिए। लिखा है किस राज्य सरकार ने क्या किया, गिग वर्कर्स के लिए पाँच लाख रुपए का दुर्घटना बीमा दुर्घटना बीमा की बात की, तो ये हो गया आपका तेलंगाना। आपको लिखना है कमेंट बॉक्स में तेलान, तेलंगाना के हाल ही में सीएम कौन बने हैं और विधानसभा के वहां अध्यक्ष कौन बने हैं। ये अगर नहीं पता है आपको तो कल वाली क्लास में इसके विषय मैंने डिस्क्राइब किया था, बताया था, आपको लिखना है ये कमेंट बॉक्स में उत्तर, तेलंगाना के सीएम और तेलंगाना के गवर्नर कौन। अगला क्वेश्चन है आपका सेबी और बीएसई, सेबी ने किसे बीएसई के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करने की अनुमति दी? तो ये प्रमोद अग्रवाल। मैंने आपसे कुछ ही देर पहले कहा कि सेबी यानी मैंने कहा था बीएसई यानी बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज या नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, ये दोनों आपके जो हैं ये किसके अधीन काम करते हैं? तो ये सेबी यानी इनको जो नियम बनाती है इनके लिए वो सेबी ही बनाती है। और सेबी को रेगुलेट कौन करता है? तो सेबी होती है वित्त मंत्रालय के अधीन, यानी भारत सरकार की एक संस्था है, आप कहेंगे सेबी। चलिए अब इतनी बात अगर आपको समझ में आई होगी तो आप एक काम करिएगा, जानकारी कैसी लगी ये लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। बाकी आपने इतना सहयोग किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नीचे एक पीडीएफ आपको और दिखाई पड़ेगी, यानी एक पेज और आपको दिखाई पड़ेगा रचनाओं से, इनको भी आप पढ़िएगा। यहाँ मैं एक बार नाम लिखवा दूँ, यहाँ लिखा हुआ है पंचतंत्र, विष्णु शर्मा, हुमायूं नामा, गुलबदन बेगम, यामा, महादेवी वर्मा, अर्थशास्त्र, चाणक्य मुद्रा राक्षस, विशाख दत्त, अवंती सुंदरी, दंडी की प्रेम वाटिका, रसखान की शाहनामा, फिरदौसी की गीत गोविंद, जयदेव की पद्मावत हो जाएगी किसकी, मलिक मोहम्मद जायसी की।
चलिए और नीचे आए अगर तो यहाँ और लिखा हुआ है पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी की, गोदान गबन ये सब हो गई प्रेमचंद हर्षचरित, बाणभट्ट कवि, बाणभट्ट की कादम्बरी, भारत भारती मैथिली शरण गुप्त, बुद्ध चरित अश्वघोष, दस कुमार चरित दंडी की, चित्रांगदा गीतांजलि रविन्द्रनाथ टैगोर की, मिताक्षरा विज्ञानेश्वर की। अगले पे बात करते हैं, अगला लिखा हुआ है आपकी स्क्रीन पे ये, अगला लिखा हुआ है राजतरंगिणी कल्हण की, पल्लव चिदम्बरा सुतनंदन पंत की, नेचर क्योर मोरारजी देसाई, अमरकोश अमर सिंह, महाभारत भगवत गीता वेदव्यास की, सूर सागर सूरदास की, नेचुरल हिस्ट्री प्लिनी की। और नीचे आए तो आप देखिएगा यहाँ लिखा हुआ है नेचुरल हिस्ट्री किसकी होगी, प्लिनी की, कामसूत्र वात्स्यायन की, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन जिसका नाम है, चंद्रकांता देवकी नंदन खत्री, गार्डनर गोरा, ये गोरा बहुत पूछा जाता है, गोरा रचना रविन्द्रनाथ टैगोर की, कुरुक्षेत्र उर्वशी किसकी है, रामधारी सिंह दिनकर की, का दादा कॉमरेड किसकी है, यशपाल। कल मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था, रविन्द्रनाथ टैगोर के विषय में साहित्य सम्मान प्रदान किया गया था, तो आपको बताना है <clears throat> आपको बताना है रविन्द्रनाथ टैगोर से, रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने शांति निकेतन में विश्व भारती की स्थापना कब की थी, ये लिखना है आपको कमेंट बॉक्स में। बाकी आज आपने इतना सहयोग किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप खूब कमेंट करिएगा, बाकी जुड़िएगा telegram channel पर, जहां पर आपकी इसकी पीडीएफ प्रोवाइड रहेगी और सारी जानकारियां भी इस पर प्रोवाइड रहेंगी। धन्यवाद भाई, बहुत बहुत धन्यवाद।